Krishna. आज हम जिस विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं वह है भक्ति की परिभाषा। श्रील रूप गोस्वामी जो कि चैतन्य महाप्रभु के शिष्य थे, करीब 500 वर्ष पूर्व हमें भक्ति रसामृत सिंधु नामक ग्रंथ दिया था, जिसकी उन्होंने संस्कृत में रचना की थी और जहाँ पर उन्होंने भक्ति को परिभाषित किया है। इसी ग्रंथ को हमें सरल भाषा में Srila Prabhupada ने हमें उपलब्ध कराया था, जिससे हम भक्ति के विज्ञान को समझ सकें। तो सबसे पहले भक्ति की परि परिभाषा का जो श्लोक है उसका अंक है 1.1.11, यानी कि पूर्वी पूर्वी विभाग प्रथम लहरी का ग्यारहवां श्लोक। इस परिभाषा में हमें पांच चीज़ों का ध्यान रखना है जो कि हमें समझने में मदद करेंगी। तो श्लोक कुछ इस प्रकार है: अन्य अभिलाषिता शून्यम ज्ञान कर्म आदि अनावृतम अनुकूलेन कृष्ण अनुशीलनम भक्तिर उत्तम। तो सबसे पहला पॉइंट है अनुशीलनम। अनुशीलनम दो शब्दों से मिलकर बना है, अनु प्लस शीलनम। शीलनम का अर्थ हुआ क्रिया, यानी कि भक्ति में कोई क्रिया होनी चाहिए। Srila Prabhupada इसलिए कहा करते थे, do something, give me results. इसीलिए वहां पर भक्ति में क्रिया जरूरी है। प्लस दूसरा जो शब्द है अनु, अनु का अर्थ हुआ जि, जिस प्रकार पूर्ववर्ती आचार्यों ने भक्ति की है उसी प्रकार हमें उन्हीं के पदचिन्हों पर चलकर हमें भक्ति करनी है। तो यहाँ पर श्रील रूपा गोस्वामी और Srila Prabhupada लिखते हैं कि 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 भक्ति तभी हो सकती है जब हम गुरु के पास जाकर उनसे सीखें। तो Bhagavad Gita में इसका प्रमाण है, चौथे अध्याय का चौंतीसवां श्लोक, तद विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्षन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिनस्तत्वदर्शिना। उस गुरु के पास जाकर प्रश्न करो और उनकी सेवा करो, वही तुम्हें सत्य का दर्शन करा सकते हैं। तो दूसरी चीज़ है, दूसरा पॉइंट है कृष्ण अनुशीलनम। अब भक्ति हमें करनी है, सेवा करनी है, पर सेवा किसकी करनी है? कृष्ण अनुशीलनम, कृष्ण की सेवा करनी है। क्यों? क्योंकि श्रील रूप गोस्वामी स्पष्ट हैं कि अगर भक्ति हो सकती है तो कृष्ण की ही हो सकती है, अन्य देवी देवताओं की तो वासना होती है। इसका प्रमाण श्रीमद् भागवतम में ही है, कृष्णस्तु भगवान स्वयं, प्रथम स्कंद तीसरा अध्याय का अट्ठाईसवां श्लोक। और स्वयं भगवान Bhagavad Gita में ही कहते हैं, अहम सर्वस्य प्रभवो मत्तः सर्वं प्रवर्तते, मुझी से सब कुछ उद्भूत हुआ है। यहाँ तक कि भगवान Bhagavad Gita के सातवें अध्याय के बाईसवें श्लोक में भी यही कहते हैं, कामान मया एव विषयान हितान, कामान मया एव विहितान हितान, यानी कि देवी देवता भी जो चीज़ हमें उपलब्ध करा रहे हैं, हमें जो आ, हमारी जो कामनाएं पूरी कर रहे हैं, वह भगवान कृष्ण ही अपनी तरफ से पूरी कर रहे हैं। तो इसीलिए कृष्ण अनुशीलनम। अब तीसरी चीज़ है अनुकूलेन। अनुकूलेन मतलब कि अब स्वामी की इच्छा के अनुसार भक्ति होनी चाहिए।
तो स्वामी की इच्छा हमें कैसे पता चलेगी, कृष्ण की इच्छा कैसे पता चलेगी? स्वयं कृष्ण बताएंगे। और कृष्ण कहाँ बताएंगे? शास्त्रों में बताएंगे। इसीलिए सही मायने में आस्तिक व्यक्ति वही है जो शास्त्रों का अध्ययन करता है। क्यों अध्ययन करता है? केवल ज्ञान लेने के लिए नहीं, वो ज्ञान से भगवान की सेवा करना चाहता है, वो ये जानना चाहता है कि भगवान कैसे संतुष्ट होंगे। इसीलिए अनुशीलनम ज़रूरी है। तो तीसरी चीज़ ये हो गई। चौथी चीज़, चौथी चीज़ है अन्य अभिलाषिता शून्यम। अब हो सकता है हम भक्ति कर रहे हैं, हम भगवान की सेवा भी कर रहे हैं, हम कृष्ण की सेवा कर रहे हैं और उनको प्रसन्न करने के लिए कर रहे हैं, पर हो सकता है मेरे अंदर कुछ छुपी इच्छाएं हों, तो वो इच्छाएं, अपना स्वार्थ हमें ख़त्म करना होगा अगर हम शुद्ध भक्ति करना चाहते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर बोला गया है अन्य अभिलाषिता शून्यम। चैतन्य महाप्रभु भी यही कहते थे, ना धनम ना जन्म ना सुंदरम कवितम वा जगतीश कामाय। मुझे ना धन चाहिए, ना जन्म, ना अच्छे कुल में जन्म चाहिए। तो ये ज़रूरी है। और पांचवी चीज़ है ज्ञान कर्मादि अनावृतम, यानी कि जो भक्ति ज्ञान और कर्म के फलों से ढकी हुई नहीं है वह शुद्ध भक्ति है। तो यहाँ पर श्रील प्रभुपाद बहुत खूबसूरती से समझाते हैं कि कर्म तो सतोगुण में स्थित है, स, आ, कि ज्ञान सतोगुण में स्थित है और कर्म रजोगुण और तमोगुण में स्थित है, पर फिर भी ज्ञान भी हमें इस संसार में बांधेगा। इसका प्रमाण कहाँ है? इसका प्रमाण भगवान Bhagavad Gita के चौदहवें अध्याय के छठे श्लोक में कहते हैं, तत्र सत्वम निर्मलत्वात् प्रकाशकम अनामयम सुख संगेन बध्नाति ज्ञान संगेन चानग, कि सुख और ज्ञान भी हमें इस संसार में बांधता है। इसीलिए शुद्ध भक्ति तो वही है जो अहेतुकी अप्रतिहता, बिना किसी कारण के और बिना रुके कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए की जाए। तो ये पांच चीज़ें हमें ध्यान रखनी है जब भी हम भगवान की भक्ति करते हैं। जब हम भगवान के लिए माला करते हैं तो हमें ये पांच चीज़ों का हमेशा स्मरण करना चाहिए। श्रील प्रभुपाद कहा करते थे कि उनके गुरु कहते थे कि finish your business in this life, finish your business that is Krishna consciousness is in this life, अगली लाइफ का रिस्क मत लो। इसीलिए हमें सब कुछ समझ के, वैज्ञानिक रूप से सब कुछ समझ से, क्रम से हमें भक्ति करते जाना है ताकि हम अपने लक्ष्य तक पहुंच सकें और अपने मार्ग में आने वाली रुकावटों को हटा सकें। Hare Krishna. श्रील प्रभुपाद की जय।